नमस्कार दोस्तों, भारत सरकार वन बिलियन डॉलर का कैश इंसेंटिव ऑफर कर रही है हर वो उन सेमीकंडक्टर बनाने वाली कंपनीज़ को जो हमारे देश में एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट setup करें। और ये आत्मनिर्भर भारत के लिए बहुत ही ज़रूरी कदम है और अगर हम सक्सेसफुली प्लांट setup कर पाए तो शायद भविष्य में हमें आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता। अच्छा, ये सेमीकंडक्टर को बनाने की ज़रूरत क्यों आन पड़ी, वो भी हमारे देश में, क्योंकि अभी तक हम बाहर से ही इंपोर्ट करते रहे हैं। हम सब जानते हैं कि एक इंडिया बहुत बड़ा मार्केट है, यहाँ पे कंज्यूमर्स की कोई कमी नहीं है। चीज़ चाहे महँगी हो, सस्ती हो, बड़ी हो, छोटी हो, हर चीज़ एकदम धड़ल्ले से बिकती है। यहाँ पे जनता बहुत है और ख़रीदने के लिए ख़रीदारी बहुत है। अब हम इलेक्ट्रॉनिक्स की बात कर रहे हैं तो आपको पता होगा, चाहे कोई भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट हो, चाहे वो मोबाइल फ़ोन हो, टीवी हो, फ्रिज हो, रेडियो हो, इवन आपकी कार का इंडिकेटर क्यों ना हो, इन सब में एक चीज़ कॉमन है, इलेक्ट्रॉनिक चिप, जिसे हम सेमीकंडक्टर चिप भी बोलते हैं। अगर हम चिप्स के बारे में बात करें तो हर रोज़ वन ट्रिलियन चिप्स हर रोज़ बनाई जाती हैं, या दूसरी भाषा में कहें तो हर एक इंसान के लिए 128 चिप्स। और शायद आपको पता नहीं होगा, बट चाइनीज़ गवर्नमेंट ने चिप इंडस्ट्री को उनका जो एटॉमिक बॉम्ब प्रोग्राम है उतनी ही इम्पोर्टेंस दे रखी है। तो हम इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये इंडस्ट्री भविष्य के लिए कितनी महत्वपूर्ण है। सबसे इम्पोर्टेंट सेमीकंडक्टर है एडवांस लॉजिक चिप। ये सबसे एक्सपेंसिव, प्रीमियम और कॉम्प्लेक्स सिलिकॉन है जो हमारे कंप्यूटर को और हमारे मोबाइल फ़ोन को इंटेलिजेंस प्रोवाइड करता है। और हम अपने स्मार्टफोन को स्मार्टफोन इसलिए कहते हैं क्योंकि वो स्मार्ट होता है ऑफ कोर्स, और स्मार्ट इसलिए होता है क्योंकि उसके अंदर एक चिप होती है जिसे हम माइक्रो प्रोसेसर भी कहते हैं। अगर हम वॉल्यूम के हिसाब से बात करें तो सैमसंग दुनिया में सबसे ज़्यादा सेमीकंडक्टर चिप्स बनाता है, स्पेशली मेमोरी चिप्स। लेकिन सैमसंग को भी हाई टेक चिप्स के लिए किसी दूसरे पर डिपेंड होना पड़ता है। सैमसंग की तरह एप्पल के माइक्रो प्रोसेसर, क्वालकॉम के माइक्रो प्रोसेसर्स, एनवीडिया के माइक्रो प्रोसेसर्स दुनिया की बहुत कम कंपनीज मैन्युफैक्चर करती हैं जिनके पास हाई टेक एडवांस यूनिट्स हैं। उन कंपनीज में से एक है, या यूँ कहें कि सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री का बेताज बादशाह, वो है TSMC या ताइवान सेमीकंडक्टर manufacturing कंपनी। और ये कंपनी दुनिया की तमाम टेक कंपनीज, चाहे वो एप्पल हो, सैमसंग, क्वालकॉम, मीडियाटेक, एनवीडिया, इन सारी कंपनीज़ के लिए कस्टम चिप्स बनाती हैं। इवन यूएस एयरफोर्स के लिए जो F thirty five fighter jet है उसके लिए भी ये सेमीकंडक्टर डिवाइस मैन्युफैक्चर करती है। और जब भी tsmc में शॉर्टेज होती है तो सारी दुनिया मानो रुक सी जाती है और इसका इफेक्ट सारी दुनिया की तमाम टेक कंपनीज में देखने में, देखने को मिलता है। इवन चाइना की टेक कंपनीज भी tsmc पे डिपेंड करती हैं सेमीकंडक्टर चिप के लिए। और हम इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि चाइना क्यों ताइवान के पीछे पड़ा हुआ है, क्यों उस, उस पर कब्जा करना चाहता है। और चाइना भी बहुत दम लगा रहा है इस रेस में आने, आगे आने के लिए। जिनपिंग ने, जो प्रेसिडेंट जिनपिंग है, उन्होंने हाल में ही 1.4 ट्रिलियन डॉलर का पैकेज दिया है उनकी टेक इंडस्ट्रीज़ के लिए कि चिप्स बनाना कोई आसान बात नहीं है, ये बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड, बहुत ही मुश्किल और बहुत ही एक्सपेंसिव प्रोसेस है। और सबसे मुश्किल पार्ट है सप्लाई चेन को मेंटेन करना। ईयर 2000 में टोटल 25 कंपनीज थी जो कि, अ, सेमीकंडक्टर चिप्स का मैन्युफैक्चर करती थी और 2020 आते आते ये सिर्फ 3 रह जाती हैं, जो कि है tsmc, Samsung और intel। इसका एक बहुत ही सिंपल रीज़न है। पहले तो 15-20 बिलियन डॉलर, 15-20 बिलियन डॉलर का खर्चा कंपनी को setup करने में, और सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि हर एक, हर 5 साल में जो टेक्नोलॉजी है वो पुरानी हो जाती है। इसका मतलब है प्लांट्स को 24 घंटे चलना चाहिए, जिसमें मिलियंस ऑफ चिप्स बनते रहना चाहिए। और ये भी बहुत ज़रूरी है कि हमें कंटिन्यूस ऑर्डर्स मिलते रहें, और अगर हम ये सब नहीं कर पाए और एक भी चीज़ हम नहीं कर पाते हैं तो जितना हमने पैसा लगाया है वो सारा बर्बाद। इसमें अच्छी बात यह है कि हमारी जो इंडियन गवर्नमेंट है, हमारी भारत सरकार है, उसने, आ, उन सारी टेक कंपनीज़ को भरोसा दिलाया है जो भी हमारे इंडिया में प्लांट setup करेंगे कि, आ, गवर्नमेंट ही उनका सारा जो, आ, चिप्स है, जो सारा जो माल है वो ही परचेस करेंगे। और जो इंडियन कंपनीज़ हैं उनके लिए मैंडेट होगा, ये बहुत ज़रूरी, ज़रूरी होगा कि जो Make in India chips हैं उसका इस्तेमाल करें बजाय बाहर से इंपोर्ट कराने का। ऐसा नहीं है इंडियन गवर्नमेंट ने पहले कभी कोशिशें नहीं की हैं, इंडियन गवर्नमेंट ने पहले भी काफ़ी सारी कोशिशें की हैं, लेकिन ख़राब इंफ्रास्ट्रक्चर, बिजली नहीं आती हमारे यहाँ पे, और नेतागिरी, पुअर प्लानिंग, इन सब कारणों के कारण कंपनी, सारी कंपनीज पीछे हट जाती हैं। और अभी गवर्नमेंट ने ये भी क्लियर नहीं किया है कि जो 1 billion dollar plus cash incentive offer कर रहे हैं उसको कैसे डिस्पर्स करेंगे। हालाँकि टाटा ने अपना इंटरेस्ट दिखाया, अपना, अपनी दिलचस्पी दिखाई है इलेक्ट्रॉनिक्स और हाई टेक चिप्स की मैन्युफैक्चरिंग में। ये हमारे लिए सबसे, अम, पॉजिटिव बात है और हम होप, आशा करते हैं कि, अ, टाटा सक्सेसफुल रहेगी इसमें और वो ज़रूर ही एक प्लांट को setup कर पाएगी और हमारे लिए, अम, दूसरों, दूसरे देशों पर डिपेंड नहीं होना पड़ेगा।
अब ये तो भविष्य बताएगा कि कौन सा देश ये जो सेमीकंडक्टर चिप्स मैन्युफैक्चरिंग की इंडस्ट्री है इसमें कौन सा लीड करेगा। और हम ये भी जानते हैं कि यही भविष्य है, क्योंकि हम देख रहे हैं टेक्नोलॉजी कितनी तेज़ी से बढ़ रही है और आगे भी बहुत तेज़ी से बढ़ती रहेगी, और जो भी इस इंडस्ट्री में बेस्ट करेगा वो ही भविष्य को लीड करेगा। Thank you for watching guys. और अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखी है तो ज़रूर ही आपको पसंद आई होगी, और आपको पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें।